अब हमारे पास PHP के अंदर एक और कॉंसेप्ट है कुकीज ठीक है बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट कॉंसेप्ट है स्टेट मेनेज्मेंट के अवाले से क्योंकि हमने यह पढ़ा था कि स्टेट मेनेज्मेंट हम क्यों यूज करते हैं वेबसाइट के अंदर क्योंकि हमारा HTTP प्रोटोकोल होता है वो स्टेट लेस होता है मतलब रिडारेक्शन के दौरान हमारा डेटा कहीं पे स्टोर नहीं होता है मतलब अगर एक डेटा मुझे एक पेज़ पे सेव करना है और मल्टिपल पेज़िस पे रिट्रीव करवाना है तो हम यह काम नहीं कर सकते अगर हमारे पास स्टेट मेनेज्मेंट की टेक्निक्स मौझूद ना हो जिस तरह सेशन अपने पिछले लेक्शर में पढ़ा था अ उनको भी इस लेक्शर के अंदर देखींगे ठीक है तो यहां पर देखो पहला कॉंसेप मैं आपको यहां पर बताता हूं कुकी का एक कॉंसेप्ट यह होता है और एक्जैंपल मैं आपको इसकी थियोरी पर बताता हूं देखो पहला पॉइंट है हमारे पास यहां पर साइट में वो कौन-कौन से action perform करता है उसके बाद वो लॉग आउट होजाता है अगर इन सारी चीजों की हमें tracking करनी हो तो तब हम use करते हैं cookies का concept session का concept भी कुछ इसी तरह का था लेकिन cookies और session में कुछ differences भी है उसको भी हम discuss करेंगे ठीक है देखो cookies और session का एक main difference में आपको यां पर बता देता हूं त इसका मतलब cookie जो store हती है वो कहाँ पर होती है web server के उपर store होती है और sorry जो हमारे पास session है वो web server पे store होता है और cookie हमारे पास कहा पे store होती है client के browser पे store होती है client की machine पे store होती है ठीक है यह इसका एक difference है ठीक है फिर यहां पे देखो cookie क्या होती है cookie is a small file that the server embeds on the user's computer embed का मतलब attach करना ठीक है मतलब cookie किसे कहा जा रहा है एक ऐसी small file होती है जिसमें user का कोई data हो सकता है और वो cookie बनती कहां पर है हमारे user के computer पे ठीक है मतलब client के उपर बनती है server के उपर नहीं बनती server के उपर क्या बनता है session बनता है ठीक है यह इसका एक point है ठीक है वाई for example cookie की एक बहुत अच्छी example जो के मैं पहले भी अपने lectures में दे चुका हो कि आप जब login करते हो ठीक है login form होता है login form के नीचे एक remember me checkbox आ रहा होता है वो remember me checkbox क्या करता है देखो जब आप remember me के checkbox के उपर click करके जब आप login होते हो तो आपका जो username और password होता है वो आपकी एक cookie में save हो जाता है और cookie का पे store होती है आपके browser पे मतलब आपके client पे ठीक है तो जब आप next time for example आपने जब login किया remember me के ओपर check लगा के आपने login कर लिया तो आपकी cookie create हो गई का पे आपके client के उपर तो जब आपने सारा काम कर लिया website में logout कर लिया तो logout के बाद जब आप next time login पे आओगे तो आपको username और password दुबारा देने की ज़रुवत नहीं है ठीक है क्योंके username और password की text box के अंदर data automatically fetch हो रहा होगा कहां से आपकी cookies से और cookies कहां पे store होती है आपके browser पे client site पे store होती है ठीक है यह इसका main concept है मतलब देखो एक और आपको मैं इसकी example बताओ आपने अगर online shopping की हो ठीक है तो online shopping में for example आपको product select करते हो ठीक है उसके बाद आप अपने address बगरा देते हो अपने information देते हो ठीक है मतलब आप अपना name बताओगे आप अपना email बताओगे आप अपना address बताओगे contact number बताओगे यह सारी चीज़े बताते हो ना तो यह सारी चीज़े आपको सिर्फ एक दफ़ा बतानी होती है मतलब अगर आप आप आपने order मंगवा लिया वो आपके घर पे आगया अब आपने next time कोई next day कोई और order मंगवाना है तो आप जब product select करते हो और दुबारा उस area पे जाते हो किस area में जहां पे सारी information आप से उसने first time ली हुई होती है वो automatically पहले से ही retrieve हो रही होती है मतलब आपको address email देना दुबारा देने की जरुवत नहीं पड़ती क्यूंकि वो जो data retrieve हो रहा होता है fields के अंदर वो सारा cookies से retrieve हो रहा होता है और वो cookies store कहा पे करता है cookies वो store करता है आपके client के ओपर browser के ओपर मतलब देखो cookie create करना किसका काम हो होता है मतलब जब आप coding कर रहे होते हो तब आपको पता होता है ना कि मुझे user का data उसी के client के उपर उसी के browser के उपर store करवाना है ताके वहीं से data retrieve कर सको ठीक है तो मतलब जब first time request मैं आपको figure से समझाता हूं देखो हमारे पास एक figure है आपको पता है जो हमारा हमारी website होती है वो client server architecture के ओपर base करती है ठीक है मतलब client मतलब आपका browser आपका PC और एक server होता है तो देखो cookies किस तरह से काम करती है वो समझना मतलब cookie का workflow क्या है देखो जब आप for example आप यहां से login होते हो ठीक है login होते हो और कि इस तरह से जिस तरह मैंने बताया remember meec नउपर check लगा कर हम login होते हैं तो request कह जाती है server के पास तो वो cookie बना के देता है वो कौन देता है server बना के देता है मतलब हमारी वेयर्प साइट होती है वो कहां पर रखी भी होती है server पर रखी होती है ना तो हम उस website को जब access करते हैं त तो request client से कहा पर जाती है, server के पास जाती है, और server हमारी website को उठा के देता है, और website के अंदर मैंने cookie create करने का क्या दिया हुआ है, code लिखा हुआ है, तो जब वो response भेजेगा, मतलब यहां से देखो first step में क्या गई, client से request गई, server के पास, लेकिन server पे क्या हुई cookie create हो गई, ठीक है, लेकिन अब वो जब response भेजेगा client में, उसके साथ-साथ क्या भेजेगा, cookie भेजेगा, जो हमारे browser पे जाके store हो जाएगी, तो जब मैं next time login form में आऊँगा, मतलब third time जब मैं request करूँगा, तो हमारा जो browser के अंदर, जो cookie create हुई है, वो भी साथ जाएगी, मतलब उसका data भी साथ जाएगा, इससे होगा क्या, कि मुझे जो data cookie के अंदर मैंने store करवाया था, वहीं से मैं data retrieve कर रहा हूँ, मतलब मुझे दुबारा data देने की ज़रुवत नहीं है, क्योंकि जब first time client से request गई थी server के पास, तब cookie create हुई और उसने cookie को कहा पर बेज़ दिया, client पर बेज़ दिया और client पर हमारे पर cookie store हो गई, फिर जब next time, जब मैं third time उसी page को access करूँगा, तो वो direct हमारे client के ओपर cookie बनी हुई है, वहीं से data लेके हमारे client पर display करवा देगा, इससे फाइदा क्या होता है, क्योंकि cookie हमारे client पर store होती है न, मतलब request दुबारा server के पास नहीं जाती, वो cookie से data उठा के हमारे client पर display करवा देती है, यह हमारे पास concept होता है cookie का, तो देखो, अब back आते हैं, जहाँ पर क्या कह रहा है, each time the same computer request a page with a browser, it will send the cookie to, मतलब आपने जब एक दफ़ा login किया, जिस तरह मैंने बताया, remember me के उपर चेक लगा कि आपने login किया, तो username और password का data कहाँ पर store हो गया, cookie में store हो गया, और cookie आपकी कहाँ पर store हो गई browser में, तो जब आप next time उसी page पे आते हो, जब आप उसी request पे आते हो, तो data cookies से पहले ही आपकी retrieve के अंदर, मतलब जो cookies का data है, वो पहले ही आपके text box के अंदर retrieve हो रहा होता है, आपको दुबारा data provide करने की ज़रत नहीं होती, मतलब जो cookies हैं, यह बहुत सारी जगा पे use की जाती है, ठीक है, मतलब देखो, यहां कहरा है, with PHP you can both create and retrieve cookie values, मतलब cookie के अंदर data हम set भी करवा सकते हैं, और वहाँ से data retrieve भी करवा सकते हैं, ठीक है, यह point याद रता, फिर देखो क्या कहरा है, cookies enable websites to store user information, मतलब आपकी website पे जो user आ रहा है, उसकी information, अगर आपको उसी के client पे store करनी है, उसी के browser पे, उसी की hard drive पे store करनी है, तब आप use करते हो cookies का concept, ठीक है, तुकिए मैंने बताया था, cookies का data client side होता है, और session का data server side होता है, यह आपना, यह इसका एक main concept है, फिर PSP supports hyper tax transfer protocol, HTTP cookies, मतलब जो हम cookies बनाते हैं, वो cookies कौन सी cookies कहलाती है, HTTP cookies, क्योंकि जितना भी काम हो रहा है, वो तो HTTP protocol पही हो रहा है न, ठीक है, मतलब HTTP का जितना भी, क्योंकि हमें पता है कि HTTP state less होता है, उसमें data store करने की ताकत नहीं होती, तब ही हम use करते हैं, session या cookies का concept, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पे, इसके practical work start करने से पहले, एक चीज़ आप अपने mind में रख लो, ठीक है, कि जो काम हम session के थू करते हैं, वो काम हम cookie के थू भी कर सकते हैं, लेकिन इसका एक main difference क्या है, कि जो हमारे पास session होता है, जो उसका variable बनता है, उसके अंदर जो data store होता है, वो सारा काम कहां पे होता है, web server पे होता है, लेकिन cookie के अंदर जो भी हम data store करवाते हैं, वो हमारे client के browser की memory पे store होता है, ठीक है, तो अब आते हैं इसका practical work देखते हैं, ठीक है, के cookie किस तरह से create की जाती है, किस तरह कहां पे cookie store होती है, और कैसे cookie का data retrieve किया जाता है, इसको देखते हैं, ठीक है, तो यहाँ ब्रैकिट में आता हूँ मैं, और एक हम new file create करते हैं, ठीक है, इस file को पहले मैं ctrl s करके save करता हूँ, ठीक है, फाइल जाम store कहां पे करते हैं, c drive में, wm64, www का folder, और इसके अंदर मैं एक folder बना लेता हूँ पहले, ठीक है, एक folder बनाते हैं, और इस folder का नाम मैं रख लेता हूँ, for example, cookie, ठीक है, और इस cookie के folder के अंदर, मैं यहीं किसी file को save करता हूँ, और इस file का नाम मैं रख लेता हूँ, for example, page1.psp, ठीक है, save करते हैं यहां पे आके, page1.psp के नाप से save होगया, आप html का जो basic code लेते हैं, html plugin के through, html colon 5 tap, ठीक है, और यहां पे आके, post, ठीक है, और इसके अंदर, मैं एक label बना लेता हूँ, ठीक है, और इस label को मैं कह देता हूँ, enter your name, ठीक है, मतलब देखो, मैं एक text field बनाऊँगा, और उसमें name लोगा, ठीक है, user से, और वो name मैं cookie के अंदर store करवा कि, उसको multiple pages पे retrieve करवा हूँगा, ठीक है, तो यहां पे आते हैं, और अब मैं text field लेता हूँ, तो मैं लिखता हूँ, input, colon, text, और tap, प्रेस करता हूँ, तो यह text field आ गई, और यहां पे name है न, तो मैं इसका नाम ख़़ देता हूँ, ठीक है, और इसकी ID हटा देते हैं, इसका काम नहीं है, और फिर required मैं आपे लगा देता हूँ, ठीक है, और फिर इसके बाद, यहां पे आके मैं एक line break देता हूँ, और line break के बाद, मैं एक submit button ले ले लेता हूँ, input, colon, submit, tap करते हैं, और इस value को मैं कर देता हूँ, और इस button का एक name set करता हूँ, इसका नाम मैं रख देता हूँ, submit btn, ठीक है, submit btn यह, इसका मैंने नाम रख दिया, अच्छा, अब इसका जो भी मैं data दूँगा, वो मुझे cookie में store करवाना है, और multiple pages के उपर retrieve करवाना है, ठीक है, तो अब form के नीचे, यहाँ मैं, php का tag open करता हूँ, ठीक है, और इसके अंदर, अब पहले में ही चेक करता हूँ, कि button पे click हुआ है, तो यहाँ पे मैं कहता हूँ, इस set, ठीक है, method कौन सा यूज किया है, पोस्ट, तो post method के थूँ, मैं इस button को get करूँगा, ठीक है, यहाँ पे आते हैं, हम एक global variable यूज करते हैं, पोस्ट, और इसके अंदर मैं यहाँ पे, इसका नाम कह देता हूँ, submit button, इसको यहाँ पे copy paste कर लेते हैं, और अब मैं कह रहा हूँ, अगर इस submit button के उपर click हुआ है, मतलब अगर इस submit button set हुआ है, तो क्या हो, तो देखो यह जो हमारे पास, name का text box है, इसके अंदर मुझे, यहाँ पे data चाहिए, एक variable के अंदर, ठीक है, इसका मैं नाम रख देता हूँ, name, और इसके अंदर, मुझे कौन से text box का data चाहिए, name text box का data चाहिए, जो मैं इस variable के अंदर store करवा रहा हूँ, ठीक है, मतलब text box से data get करके, मैंने variable में store करवा दिया, अब यह data मैं store कहां पे करवाऊँगा, अपनी cookie में, ठीक है, तो अब देखो, cookie create करने के लिए, हम एक method यूज करते हैं, जिसको कहते हैं set cookie, क्या कहते हैं, set cookie, ठीक है, और एक बात याद रखना ही, जो set cookie है, मतलब यह at a time, एक cookie create करती है, ठीक है, मतलब यह method है, यह at a time हमें, एक cookie create करके तुछा है, अब देखो, इसके कुछ arguments होते हैं, set cookie method के six से seven arguments होते हैं, लेकिन जो हमारे पास important हैं, उन्हीं को use करेंगे, अब देखो, पहला argument होता है cookie का नाम, हमने नाम क्या रखना है cookie का, और इस अब फिर, मैं cookie का नाम क्या रखना हूँ user, मतलब इस name से, मैं इस cookie की value को retrieve करवा सकता हूँ, ठीक है, और फिर, इस, समझे लो, ये cookie के variable का नाम हो गया user, और इसके अंदर, data कौन सा store करवाना है, जो मैंने name के variable में get किया, ठीक है, तो अब देखो, इसका second argument, यहाँ पर मैं क्या pass कर देता हूँ, name का variable, मतलब, समझे लो, ये cookie का variable है, इसके अंदर value के store करवा रहा हूँ, जो name के variable में आएगी, मतलब, पहला argument होता है, cookie का नाम, और दूसरा argument होता है, इस cookie पे जो भी value आपने store करवानी है, वो आप second argument में देते हूँ, ठीक है, तो जब ये cookie create हो जाएगी, मैं इसको कहता हूँ, कि कहां पे move हो जाओ, एक दूसरे page पे move हो जाओ, ठीक है, मतलब, दूसरे page पे redirect हो जाओ, और उसकी location क्या होगी, for example, page 2.psp, ठीक है, page 2.psp, अब देखो, अभी ये page मैंने बनाया नहीं, तो ये page मैं बनाऊँगा, इसी folder के अंदर, जिस folder के अंदर, ये page 1 वाली file है, control and press करता हूँ, और यहाँ पे आके, इस file को पहले save करते हैं, ठीक है, तो save मैं करूँगा, वहीं c drive में, mhm64, www के folder में, और यहाँ पे मैंने folder किस नाम से बनाया था, cookie के नाम से, और यहाँ पे मैं, paste 2.php के नाम से इस file को save करता हूँ, ठीक है, ये paste 2.php के नाम से file आ गए, अब इसके अंदर भी मैं, html का basic code ले लेता हूँ, html colon 5 tab, और अब यहाँ पे आते हैं, अब देखो, इस cookie का data मुझे retrieve करना यहाँ, ठीक है, मतलब देखो, मैं क्या कर रहा हूँ, मैं, जैसे ही वो name देगा, text box के अंदर, check करेगा, यहाँ पे के submit पे click हुआ, अगर click हुआ है, तो वो name के variable में, data set हो जाएगा, text box का, फिर वो cookie में set हो जाएगा, और वो फिर कहाँ पे navigate हो जाएगा, paste to.psp पे, मतलब अब जो cookie का data है, वो मैं यहाँ पे retrieve करूँ आँ, ठीक है, किस तरह से देखो, मैं आप एक if start करता हूँ, और यहाँ पे देखो, इस set के method के through, अब देखो cookie को retrieve करना है ना, तो मैं एक global variable यूज़ करता हूँ, जिसका नाम है, ठीक है, अंडरिस्कोर, पहले dollar sign, फिर अंडरिस्कोर, फिर cookie, और हमने अपनी cookie का नाम क्या रखा था, user, तो अब मैं क्या कह रहा हूँ, कि जब तो paste to, paste to.php के ओपर आएगा, तो चेक करेगा, कि यह जो user वाली cookie है, वो set है, मतलब उसके अंदर data है, अगर है, तो यहाँ पे message क्या आजा है मुझे, welcome, ठीक है, और इसके साथ, concatenate क्या हो जाए, इस cookie के अंदर जो भी data है, ठीक है, मतलब cookie को retrieve करने के लिए, मैंने यह line यहाँ पे लिखी है, क्या underscore, फिर cookie, और उसे पहले dollar, मतलब इसके अंदर जो भी value में store करवाऊंगा, वो welcome के साथ concatenate के print हो जाएगी, लेकिन अगर cookie set नहीं है, मतलब इसके अंदर data अगर नहीं है, तो क्या हो, तो यहाँ पे, हम इसको वापिस redirect कहाँ पे करवा दें, देखो, यहाँ पे page 1 है न, यहाँ पे मैंने एक line लिखी थी, header वाली मैं इसको copy करता हूँ, और मैं इसको page 2 के अंदर यहाँ पे page कर देता हूँ, ठीक है, और मैं कहता हूँ, अगर cookie set नहीं है, तो कहाँ पे चला गाई है, वापिस page 1.psp के ओपर चला गाई है, ठीक है, और मैंने आपको बताया था, cookie का data भी हम multiple pages में retrieve करवा सकते हैं, तो मैं यहाँ पे, page 2 है न, page 2 से मैं जाता हूँ, page 3 के ओपर, तो यहाँ पे मैं एक और link बना लेता हूँ, इस body के closing tag से पहले, A लिखता हूँ और tap प्रेस करता हूँ, और यहाँ पे मैं इसको कह देता हूँ, page 3.psp, और यहाँ पे मैं इस link को text में देता हूँ, go to page 3, ठीक है, और अब मैं यहाँ पे आता हूँ, एक दूसरा page बनाता हूँ, ठीक है, और इसका नाम रखता हूँ, page 3, ठीक है, यहाँ पे आते हैं, c drive में, tab 64, www का folder, और इसके अंदर, मैं, page 3.psp के नाम से, देखो, cookie के folder के अंदर store करवानी, page 3.psp, अब मैं यहाँ पे आके save करता हूँ, ठीक है, अब देखो, जब वो, page 2.psp पे आएगा, चेक करेगा, के cookie सेट हुई है, अगर हुई है, तो यह message आएगा, else में हमारे पास बनना क्या होगा, वो उसको page 1 पे redirect कर देगा, और फिर page 2 के उपर मैंने एक link दिया हुआ है, जिस पे click करने से वो कहाँ चला जाएगा, page 2 पे चला जाएगा, sorry, page 3 पे चला जाएगा, अब मैं इसी सारे code को copy करता हूँ, और page 3 में paste कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ से जो link है, यह मैं अटा देता हूँ, ठीक है, मतब देखो, अब जब वो page 3 पे आएगा ना, तब भी check करेगा, कि अगर cookie सेट हुई है, तो उसका data यहाँ पे मुझे show हो जाए, otherwise दुबारक आप भेज़ दे, page 1 पे जहाँ पे वो text box है, ठीक है, तो मैं आपको दिखाऊँगा, कि जब मैं इसके अंदर data, text box के अंदर store करवा लूँगा, तो वो browser में किस तरह से नदर आएगी है, तो उसको देखते हैं, तो यहाँ पे आता हूँ, मैं अपने browser पे, और यहाँ पे local host है, इसके बाद हमने इसके अंदर folder बनाया था, cookie के नाम से, और पहला page मैं run करूँगा, page 1.psp, और यहाँ पे आके enter करते हैं, ठीक है, तो देखो, यहाँ आ रहा है, लेबिल बनाया था, पे text box बनाया था, और उसके बाद subject का button, ठीक है, अब सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, कि हमारी cookie create कहाँ पे होगी, ठीक है, देखो, मैं यहाँ पे कौन सा use कर रहा हूँ browser, Google Chrome, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको right, top right side पे, यह बटन अदर आ रहा होगा, three dots का, इसके उपर click करना है, और फिर आप जाओगे setting में, ठीक है, settings अपे जागिया, अब आज़ो, आप सबसे last में, scroll करके इसको सबसे last में आज़ो, यहाँ पे आपको एक option नदर आएगा advanced, इसके उपर click करना, ठीक है, और फिर आप थोड़ा सा और scroll करके नीचे आओगे, यहाँ पे आपको एक option मिलेगा, content settings, ठीक है, अब इसके उपर click करना है, फिर यहाँ पे देखो, सबसे पहले पहले आपको नदर आ रहा होगा cookies, ठीक है, इसके उपर आपने click करना है, ठीक है, और यहाँ पे देखो अब चौता option, see all cookies and side data, मतलब cookies का जो भी data है, वो आप देखना चाहरे हो, तो इसके उपर click करना है, ठीक है, अब देखो, cookies हमारे पास store होती है, domain name के उपर, मतलब हमारा domain name क्या है, local host, ठीक है, तो यहाँ पे, यहाँ पे मैं cookie देखना चाहरा हूँ, हम यहाँ पे cookie को सर्च कैसे करूँगा, अपने domain name के साथ, हमारा domain name कौन सा है, local host, जो Apache web server का है, जिसके उपर हम run कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखो, अभी अगर मैं आउँ, यहाँ पे देखो, local host के अंदर cookie बनी हुई है, यहाँ पे देखो, और अब इसके अंदर for example में data store करता हूँ, for example मैं यहाँ पे data store करता हूँ, अब अब submit के उपर click करता हूँ, तो जैसी submit पे click करूँगा, मैं कहाँ पे आ जाँगा, paste 2.psp के उपर, और वहाँ पे data retrieve हो रहा है, तीक है, इसका मतलब, अब अगर मैं यहाँ पे cookie देखूँ, तो मतलब मेरी cookie create हो चुकी है, क्योंकि cookie create होने के बाद ही मैं कहाँ पे आ रहा था, paste 2 के उपर आ रहा था, और अगर इस link के उपर click करूँ, तो मैं कहाँ चला जाँगा, paste 3 के उपर चला जाँगा, मतलब session की तरह ही है वोड़ा एकाम, लेकिन यहाँ पे जो cookie का data store होगा, वो कहाँ पे होगा ब्राउजर की memory में, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जो मेरी cookie बनी है, उसके अंदर यह जो आदिल store किया था, वो आप देख कहा से सकते हूँ, तो देखो, यही setting में आता दुबारा, और यहाँ पे आओ, एक दफ़ा आप, यही जो portion है, यहाँ पे इसको refresh कर दो, ठीक है, और फिर उसके बाद दुबारा यहाँ पे search cookies में आओ, और लिखो localhost, ठीक है तो देखो, अभी क्या आ रहा है, localhost पे दो cookies store है, मैं इसके ओपर click करता हूँ, तो अब देखो, second पे देखो, हमारे नाम से cookie आ रही है, जो में नाम रखा था user, अब मैं देखो, यहाँ पे drop down पे click करके, इसको expand करते हैं, तो अब देखो, cookie का नाम क्या रखा था user, उसके अंदर content क्या भीज़ा था मैंने, मार्च फाइफ को 5 बज़के 40 मिनट पे cookie क्रियेट होगी, लेकिन अब देखो, यह cookie expire कब होगी, क्या कह रहा है यहाँ पे, when the browsing session ends, इसका मतलब, आप जैसे ही अपना browser बं करोगे, आपकी यह cookie भी क्या हो जाएगी, delete हो जाएगी, इसका मतलब, कि अगर मैं ब्राउजर बं करके दुबारा ओपिन करूँगा, और अगर मैं page 3 के ओपर आने की कोशिश करूँगा, तो मेरी cookie तो delete हो गई है न, तो वापिस वो मुझे कहां भेज़ देगा, page 1 के ओपर भेज़ देगा, तो अब मैं आता हूँ यहाँ पे, अपना यह जो ब्राउजर है इसको बं करता हूँ, ब्राउजर बं किया और एक दफा फिर इसको आप open करते है, ठीक है, अब सबसे पहले चेक करते हैं, कि वो जो ब्राउजर मैंने बं कर दिया, दुबारा ओपिन किया है, तो पहले चेक करते हैं, कि वो कुकी डिलीट हुई है नहीं, मैं वही जाता हूँ सैटिंग्स में, और फिर उसके बाद, लास्ट में हमारे पास आएगा, एडवांस को आप्शिंस, एडवांस के ओपर क्लिक करना है, फिर थोड़ा सा नीचे आओगे, पहले content settings, इसके ओपर क्लिक करना है, और फिर यहां पर cookies, और फिर यहां पर see all cookies and site data, और यहां पर आके domain name के नाम से, local host आपने सर्च करना है, और अब देखो local host आ रहा है, अगर मैं इसके ओपर क्लिक करूं, तो आप देखो, वो जो हमारी user वाली cookie थी, वो delete हो चुकी, इसका मतलब के उसकी जो expiry थी, वो कब तक थी, जब तक मेरा यह जो browser है, वो open है, यैसे मेरा browser open होगा, वो cookie भी delete हो चुकी, और अगर अब मैं यहां पर आऊ, मैं अब अपने local host के अंदर, ठीक है, यहां पर जो हमारा cookie का folder था, ठीक है, और इसके अंदर, मैं direct page 3 पे जाने ही कोशिश करता हूँ, page 3.psp, ठीक है, अब देखो, page 3 के उपर तो मैंने restriction लगाई हुई थी, अगर cookie set होगी, तब ही page 3 के उपर आएगा, otherwise वो का चला जाएगा, page 1 पे चला जाएगा, तो देखो cookie तो delete हो चुकी है न, क्योंकि मैंने अपना browser बंद करके दुबारा खोला है, और अगर मैं यहां पर enter करूँगा, तो आप इजल लेगा, देखो बापिस मुझे कहां पर ले आया, page 1.psp के उपर ले आया, मतलब हमारे पास समझ लो, दो टाइप की cookies होती है, एक होती है persistent, एक होती है हमारे पास persistent cookie, और दूसरी हमारे पास होती है non-persistent, ठीक है, मतलब यहां पर एगर मैं लिख के आपको दिखाऊ, persistent cookie और non-persistent cookie, अभी यह जो create key थी, हमने यह कौन सी cookie थी, यह थी है आपके पास non-persistent, non-persistent का मतलब, non-persistent cookies वो cookies होती है, जो आपके browser को बंद करने पर delete हो जाती है, वो कौन सी cookies होती है, non-persistent, लेकिन persistent cookies कौन सी होती है, जिनकी आप time duration set करते हो, मतलब, एक cookie मैंने बनाई, वो मेरे browser पे save हुई, वो अगले दो दिन तक save रहनी शाहिए, बेशक मैं अपना browser बंद कर दूँ, उसके अगर मैं, मैंने दो दिन की एक persistent cookie बना ली, इसका मतलब, कि अगर मैं अपने browser को बंद करके next दे आऊँगा, तो तब भी वो persistent cookie मुझे show होगी, ठीक है, वो delete नहीं होगी, अभी यहाँ पे जो मैंने बनाई है, cookie यह non persistent थी, अब मैं बनाता हूँ persistent cookie, तो persistent cookie बनाने के लिए आप क्या करोगे, आप दूब